क्राइम पेट्रोल सतर्क के इस नए अध्याय में आपका स्वागत करती हूँ हर सपने में काबिलियत होती है कि वो आस्मान की बुलंदियों तक अपनी उडान भर सके लेकिन अगर सपने देखने वाले की आँखें ही नोच ली जाए उनसे उनकी इज़त छीन कर उन्हें तडपा तडपा कर मार दिया जाए तो क्या कोई भी अपनी आँखों में कोई क्वाप सजा पाएगा हिंदुस्तान के सबसे नए डाटा के अनुसर साल 2019 में हिंदुस्तान में महिलाओं के प्रति अपराद के कुल 4,5,861 मामले दर्ज हूँ बलातकार के मामलों में साल 2018 के मुकाबले 7 प्रतिशत का इजाफा देखा गया हर दिन लगभग 87 रेप के मामले सामने आए और ये तो वो मामले हैं जो रेकॉर्ड किये गए बहुत से मामले तो लड़कियों की सिस्कियों तक ही खतम हो जाते हैं साल 2021 की शुरुवात में ही एक ऐसा केस सामने आया जिसने पूरे हिंदुस्तान को हिला कर रख दिया हर कोई बस यही सवाल कर रहा था कि ऐसा कैसे मुम्किन है क्यूंकि इस केस की कडिया ना सिर्फ मासूमों से जुड़ी थी बल्कि निशाने पर खुद कानून के रखवाले थे अब्बू इतने गंदे चूते पहन के चाहेंगे कि आप मैं भी साफ कर देती हूँ अरे तू रहने मैं कर लूँ को बिटा अब्बू आप सिफ हमारे अब्बू ही नहीं है बलकि हमारे रोल मॉडल भी है तो आपके कदमों की धूल को तो भज़दा करना पड़ेगा ना? माशालला, आज कल बड़ी-बड़ी बाते करने लगी है तू? बड़ी-बड़ी बाते भी करने लगी हो और ये देखिये, शूस भी बड़ी ऐसे पॉलिश करने लगी हूँ मैं. नाश्ता रेडी है, कर लीजे. बहुग लेए मुझे. जानती हूँ, आज हिना की सालगी रह है. रह रहकर उसी को याद कर रहे है न? अगर आज वो होती, तो अब तक पुलिस अकैडमी जॉइन कर चुकी होती. मलाल तो इसी बात का है, कि एक पुलिस अफसर होते हुए भी अपने बेटे को इंसाफ ने दिला पाया. इंसाफ ने दिला पाया? लेकिन आप तो बोल रहे थे, आपने विकरांग को अरेस्ट भी कर लिया था. यह कानूनी दाव पेज भी बहुत अजीब होते है, नजवा. यहाँ गुन्यगार कोई न कोई रास्ता निकाल के बची जाता है. चलता हूं. सर, ड्रेग माफिय राणा के खिलाफ इन्फोमेशन है. सर, वो जमना नगर में किसी गडाउन में चुपा हुआ है. और साथ इन्फोमेशन ही है कि वो आज ट्रग डिल करने वाला है. एग्जेक्ट लोकेशन बेजो मुझे. शंगर! शिवे! जाओ, योगी का पता लगा. वो देर हो गई है. गॉल नगाओ, से. शिवे! शिवे! जड़क इन्फोमेशन को मुताबिक राना इसी गडाउन में है. थाने में इन्फोम किया? आज रबड़ेस, आप बैकप क्यम लेकर किया है. शिवे! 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 अंतर से कुछ आवाजी आरही है. मैं पिछे जाकर चकडता हूँ. तुम अए! तुमाज वग मैं आप सटाओ! ए! रुक! रुक! गॉल बाजिवा! शुलतार को आउश्पेरल बचाओ, जल दे! विक! सर, सुनील! सर, बैठ एको साँ! मैं तो यक जिव चोटा था, पैडलर हुज था. मैं उसे महाल लेने काया था, साँ! अज हमारी अइनवरसरी थी. हाजी के दिन शादी हुई थी और हाजी वित्वा हो गई! सुनील को लेकर हमें पॉर्ण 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 आप यह अफसूस करने से मेरे पती वापस नहीं आ जाएंगे! अब किरन, वो इम सॉरी स्पूर्ण पस आप ही सुनील को दिन रात रगडते रहते थे! यह क्या कह रही है किरन, मैं… आप ही जिम्मेदारें मेरे पती के मौत के और मैं यह कभी नहीं भूलूगी! सर, अगर मेरा बस चलता तो मैं सुनील के जिए कर खुद वार से लेता सर, लेकि मैं सुनील को… क्या जबाती मौत हो सुलता! जब हम बैकप टीम लेकर आ रहे थे, क्या ज़रोती बादूरी दिखाने की? सर, मुझे लगा कहीं वो लोग भागना जाएं सर! भाग तो अप ही गए ना! साथ में हमने हमारी टीम के एसा इसुनील को भी खो दिया! सर, मैं इस राना को छोड़ूगा ने सर! सर, मैंने अपने लिए टार्गेट सेट किया, सर मैं! तीन दिन में राना को सर आपके सामने लाकर रहे हैं! फिर चैस्पाती हो रही हो, सुल्तार! देखो, राना के साथ क्या करना है, क्या नहीं करना है, यह मैं डिसाइड करूगा! फिलाल तुम घर जाके आराम करो, और ठीक होने के बाद ही ड्यूटी जाइन करो! सर, मैं ठीक हो सर! इस्माई ओर सुल्तान! सर! अब संदर लगलिये! अजड़ाइस कर नहीं! मला! किंटो! ए, गोड़न! छोड़े में प्राणे! हालती, रिलाक्स! क्या हुआ? तुमने तुम मुझे डराई दिया देवाकर! बेटा, सुआ! पापा, तुम्हारी ले क्या लाएं देखो! यह देखो! वाव, यह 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 लिए? तुम्हारी लिए, जाओ अंदर देखो खेलो! जाओ, भागो! क्या हुआ अरती? कल राद भी पैने कटे गाया क्या? तुम दवा टाइंक से ले रही हो न? मेरी दवा सिफ तुम हो दिवाकर! जब भी तुम रात में घर नहीं आते है, बहुर डर लगता है! लगता है, मानो वो फिर से! और इस बर किट्टू! वो नहीं आएगा अप! तुम खाम-खाम वहम बाल रही हा अरती! आप खुद तो कभी कॉलेज गई ही नहीं! अब मैं जा रही हूँ तो आपको चिड हो रही है! आयात! इतनी भी बतमीज मत बनो, तुम्हे उलाद करने में शरम आया हमें! अरे! ये क्या हुआ? ये चोट कैसे लगी? मुझे ता सिफ चोट लगी है ये लोगी है लुकित, शोडील नहीं रहा हुआ क्या? शोटन दा, उटा, शोटन दा! वोटन दा! उट! दो! दिवागर, दिवागर प्लीज बन कर दो आपके लेसे! मैंने बन सकती! बन कर खाँ, आप! आप, प्लीज! आप! मैंने बन कर दी, दास्टा को! दिवागर, एक बात बताओ गल को मैं नहीं रही तो तो किसे क्यों सोचती हो आर्टे तू? जिदिकी का कोई भरोसा नहीं है दिवागर और मेरे हाथों की ये जीवन रिखा कित्मी जोटी है, देखो पताओ ना दिवागर, अगर मैं नहीं रही तो क्या तुम किट्टो को ऐसी प्यार करोगे जैसे अभी करो चालत कैसी बात एक सोते लगती हो तुम, क्या हो जाता तुम्हे? अंसर्टेनिटी, इन सिक्यॉर्टी सबकी लाइफ में होती है, दिवागर किसी में का मोते किसी में जाधा होती, और मुझे अपने फ्यूचर से नहीं अब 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 उन्हें पास्त से ढलाती है और किट्टू तो रहेब चाइल्ड है तुम्हारे बेटी को एड़ी बस आर्थी, बस अब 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 आधा नहीं आए, तुम्ही मिमार होगे हाँ? आर्थी किटू मेरी बेटी है, यही सच है तुम हमेशा ही सब बात करके मुझे मुझे हख करके और कुछ दिवागर दिवागर, I'm sorry Sorry I promise I won't hurt you anymore I love you I love you too, आर्थी आर्थी सर, योगी जन्पुरा का एक ड्रग पैडलर है और इसके जैसे कई पैडलर्स, राणा से ड्रग पच्छेस करते है उच्छे कुछ बताया है, राणा काम मिलेगा? नहीं सर, आलांकि ऐसा लगने रहे कि जादे कोछ जानता होग हाँ लेकर सादमा में ये भी जी, नजमा जी सर, सुल्तान का कल राद से फोन बंद आ रहा है वो खाना भी खाके नहीं गए इसलिए मैं लेके आई थी उनके लिए पर वो तो चुट्टी पर है ना? ये लेकिन वो तो कल राद को ड्यूटी पर निकले थे उन्हें कॉल भी हाया थे हलो जनक आये ठीके मैं आता हूँ खाना तो खा के जाईए मैं वापस आता हूँ लेकिन लेजमा जी, सुल्तान थाने नहीं पाँचे और वो फोल किस काया था सुल्तान को? सर ये तो उन्होंने नहीं बताया था लेकिन हम वो किसी जनक के बारे में बात कर रहे थे सिर्द जनक सुल्तान का खबरी है और इसने ही सुल्तान को राणा की डिप दी थी और अब जनक का फोन बंदा रहे अगर ऐसा कुछ होता तो सुल्तान ने इस बारे में हमें बताया होता। ठीके सुल्तान और जनक के फोन एक साथ बंध होने का क्या चक्कर एंगा बता करो इन दोनों को फोन काम बंद लेते। ओकी से तुमसे कितनी बार काया है मैने थी मुझे फोन मत तिया करो मैं खुद आ जाओंगी अचा सुनो मेरी बात किस से बात कर रहे थी? वो फ्रेंड से अब्बु का पता चला? नहीं अम्मी आप क्यो इतना टेंशन ले रहे हो पहले भी तो अब्बु कईकर दिन घर नहीं आया करते थे लेकिन तुने ये इतना मेक अप के इस खुशी में किया हुआ है फिर से पार्टी में जा रही है अम्मी आप और अब्बु हमेशे मेरे पीछी क्यों पड़े रहते हों? आपको और अब्बु को हर चीज से प्रॉब्लम है मेरी आपको ना हीना बाजी कोई जनम देना चीए था मुझे नहीं मैंने तुम ओफिस मता ना मैं आता हूँ हाँ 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 क्या बत्तमीज यह है वादे पता यह क्या है ना फिर यह पिछले एक साल से कमडी के करीब 25 लाका फट फर्चा का हुआ इसकी कोई डिटेज्स दे प्रदीप उसका ऐसा गया खाँ उससे क्या पूछ रहा है चागर पूछ उस अकाउंटेंट से उसी ने गवन किया होगा और हाँ तुने तो निकाल दिया था ना उससे उसे तो मैं जेल भीजवा जय था क्या है मुझे क्योंकि तेरी कजीन है रधीप साब साब बता तू मेरे साथ क्या गेम खेल रहा है मेरे सारा बीजनेस पार्पने चाहते है तू हडपना चाहता है नहीं हडप लिया है पर अब चिलाना बंद कर और निकल नहीं आ से मैं सब कुछ कर सकता हूं यह उफिस मेरा है और तू मेरा बाल भीभांकां तो संपजा थे propagता में क्या कर सकत को तिलसी आर्थी में बाल भूं करता हो तु मां लिए तू नहीं मिल रही है तू नहीं मिल रही कि टुप मैंने कई जगे ढूटा बाहर मार्केट में, महौले में, टेरिस पे, पथा नहीं कहाँ चली गई अच्छा ठीक है मैं आभी आया, ठीक है सर सुल्टान का फोन इसी रेंड में बंद हुआ पेट्रोलिंग डिम को सुल्टान की लाश यहां पर मिले वोदी ब्रूटल मार्र है पिछले साथ दिन में हमारे दो कलिक मारे सर्प्राइजिंग बात तो यह है सर कि कलरत को सुल्टान को जिस नमबर से कॉल आया था वो नमबर फीक आईडी से लिया गया था सुल्टान की बाइक तो यहां पर है और उसका फोन नहीं है और यह जनक खबरी इसका फोन भी लगातर बंद आ रहा है हम मान कर चल रहे थे कि जनक ने सुल्टान को राना की टिप दियो तो क्या सुल्टान के मर्डर में जनक का हाथ है पॉसिबल है सर, जिस तरह से ये गाइब है, उससे तो इसे ही लग रहे है वो सकता है जनक ले इंजान बूच के सुल्तान को टिप दियो, सुल्तान ही या पर आया और उसका मर्डर हो गया मतलब सुल्तान का खब्री सुल्तान के मर्डर में इंवाल्ब है पता करो ये खब्री कांड Wow अर्थी किट्टु पैटा अर्थी रहा हो किट्टु पैटशा किट्टु अर्थी किट्टु नच्टी पिटा कहाँ चली तीटु तुम Alejentre अदिवाधर मैं किट्टु पहाँ क्यों गयी हो उसको पता चल गया कि तो बुसके असली पापा नहीं है इसलिए रूट कर वो पार्क में चली गए थी आने का नामी नहीं ले रही थी बहुत मुश्किल से मना कि लाए आर्थी मैंने कहा था ना तुमसे ऐसी बाते मात किया करो किट्टू किट्टू सुलिया ना सब किट्टू आर्थी तुम ऐसा करके मेरे और किट्टू को बीच में दूरिया क्यों बढावा चाहती हो सुरी दिवागर मैं को तंग आ गई हो अपने दिमाग से अरे पता नहीं क्या-क्या सोचती रहती हूं मैं आर्थी आर्थी अच्छा थी नो मत हम संजाएंगे किट्टू को संजाएंगे सब ठीक हो जाएगा सब ठीक हो जाएगा हाँ बोल सर ये क्या सुनने को मिल रहा है मुझे सर आप मेरा लुकाउट नोटिस जारी करने वाले हो तो पहले ये बता गाइब का हो गया था ठीक उसी वार जब सुल्तान का मडर हुआ सुल्तान सर के मरने का दुख मुझी भी है सर वो कहना मैं गाउँ चला गया था और वहां मेरा फोन खराब हो गया इसलिए मेरा फोन बंदा रहा था लजबाजी सुल्तान के बिना हमारे लिए भी यह घड़ी बहुत दर्दनाग है लेकिन सार सुल्तान को किसने मारा वो ड्यूटी पे नहीं तर लिंग तो उने किसने बुलाया हम ठीक हाथ कर जाए सुल्तान के कुनेबार को किसी भी किमत पे बक्सा नहीं जाए आपस बस हिम्मत बनाए रखिए सब कुछ कात्म होगिया सर सब कुछ कात्म सर चरग ने कौल खोद किया था वो कह रहा है कि गाउं में है कलचाम तक आएगा पोस्वाडम करने वाले डोक्टर का कहना है कि सुल्तान और सुल्तान की बेटी के मर्डर का एमो सेम है अच्छा अच्छान ने विक्रांदाम के किसी रड़के के खिलाफ चार्शीर फाइल की थी ना सुनवाई चत्री ना उसमा जी अज़र उस लड़के की इना की छोटी बेन पर बुरी नज़र थी और इसी वज़े से उनका जवड़ा हुआ था अयाच सुनना अयाच तो पीछा नहीं छोड़ेगा न मेरा तो तो ओई क्यो कर रही है अच्छा वारिश में जला रही है अग लगा रही है तुमें समझ नहीं आ रही? अरे समझ तो तो नहीं रही है अच्छा तुझे मैं संजाती हूँ आइंदा अकर मेरी भेहन के आस पास भी दिखाना तो छोड़ूंगी नहीं तुझे इना के मडर के बाद विक्रान फरार भी हो गया था लेकिन सुल्तान यह से साथ दिन महीं पकड़ लिया था आँ अगर मेस्च करा रहा हूँ क्यों मारा ही ना को? मैस्च करा रहा हूँ हलाकि सुल्तान इस बाद से अपसेट था एक और ने पिछले महीन उसका जमानत पर रहा कर दिया मटर का इमो तो सेम है यहां एक बात है जीव है, सुल्तान को फिक आइडी के नंबर से फोन किया गया और क्राइम से सुल्तान को फोन के इस पहले में भी इस केस का राज चुपा है संभालिए दीदी खुद को, ऐसे दो आप अपनी है हम दोनों ही बदनसीब है दीदी पुलिस वालों के आप सी तान्या तानी के चलते एक के बाद हैं हम दोनों के इपते पुलिस वालों की तना तने यह तो क्या बोल रही है बाजी, रिश्वा बाजी यह क्या हो गया बाजी, पहले ही ना हमें चोड़के चले गई और अब जीजा जी वेश्वा नहीं बाजी आप अगर तूट गए हयात को कौन संभालेगा नहीं बाजी बाजी वो हयात दिखाई नहीं देरी कहां पर रहो बोला ना आ रही हूँ अब क्या फोन ही करते रहों के हयात क्या बेहुद गया यह क्या यह कैसे तस्विर है यह सब कर दितो हमा अबू अबू मुझे हयात से बात कर नहीं तीजे हयात तुम चला हमारता भाईया यहां साइड मे रोकना अबू अरे आ गई तु चला तु अपना उतार तुम अपना बंद कर के आप Clerد अरे, तुम libertyने मैं कर दिल दुकाया झाते मैं मैने आपका दिल डु कहायानौ पाप, सुरी पाप, माम यह मुझे सब कुछ बता दिया, बेटा? कि यह बहुत अच्छी हो, और आपी मेरे बाप को. अच्छी बेटा, बेटा, बापा लख इसो माच, हाँ? अच्छा बेटा, सुनो, तू मंदर जाओ, और जाके सोचाओ. बापा, बस अभी थोड़े दिल में आते हैं? गड़नाइट पापा. गड़नाइट पेटा. यह तु वेब सीरिज देख के क्या काम कर रहा है? मैं सोच ला था कि कुछ इसी तरह की स्क्रिप्ट लिखूँ और… स्क्रिप्ट और तू? बिस्स ठीक से नहीं चल रहा है कि जो यह स्क्रिप्ट लिखने लगे? तुम भी ना अच्छा मजा कर लेती हो. एक काम करो ना तुम अंदर जाओ बस एक सीम बच्चा है बस लिख के मैं आता हूँ. पर लिख के हुआ दो मैं पहले पेल पे बाहर था लेकिन मैंने सुल्तान अंकल की साथ कुछ नहीं किया. तेख फिक रहा हूं था, वो मूर्डर वेपन का है? और सुल्तान का मॉबाइल का का अगा किया तूने? बोल जार मैं सच कह रहा हु जार मैंने कुछ गायम ने किया है ऐसा नहीं माने गातू तुम को अच्छे से पता है ना कि तुम एक रात के लिए घर में याते तो मेरा जी बैठ जाता है और अब तुम चार-चार दिन के लिए घर से बाहर जा रहे हो काम जबूरी आरती आप तुमें स्ट्रॉंग होना पड़े घरती कब तक असी डर डर के रहोगी तो दिवाकर मैं और किट्टो अकेले पूरे घर में अगर कोई चोर हो चक्का और वो आ गया तो सब कुछ नहीं हो गारती पडिशिक इन फर्म कर तो तुम अकेली हो उनका सपोर भी लाइगा ठीक है रिलाक्स साथ मैं क्यों फिक आईडी नमर से सुल्थान सर को कौन सर हुआ देग अब यह कता ही मत बोर ला करता कि उसराथ और तुने प्यस्याय सुल्तान को रहना की टिप नहीं देः नहीं सर उसराथ रहना की क्या मैने इन्यों कोई टिप नहीं दी थी निstarter जिसमें एक आदमी हतोरे के बार से मारा गया। जब से हीना का मर्डर हुआ है, मुझे बार-बार यही केस याद आता है। सुल्टान ने यूभी को उस केस के बारे में नहीं बताया है। साब वो बेल के डिटेल देने ही वाले थे। लेकिन उससे पहले एसल और फिट सुल्टान सर का मिलने का मौका ही नहीं मिला, सर. काई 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 चलक की बातों पर भरहुसा नहीं किया जा सकता है। यूपी पुलिस हैटकवर्टर में पता करो, ऐसा कोई केस आया था क्या, जिस में हतोड़े समदर क्या गया। ओके तर, और एक बस सर, मैं ये सुल्टान की बैंक स्टेट्मेंट चक कर रहा था। तो कदा चले कि पिछले कई सालों से हर महीने 15,000 उपे, किसी रेश्मा खान नम की आरत को ट्रांसफर कर रहा था। रेश्मा का, और सुल्टान का, सन्नेम तो से हम है दोनों के, है कोनी यह औरत? पादा नहीं सा, मैंने सुल्टान की बीवी नजमा से बात की, उसने बोला कि वो किसी रेश्मा को नहीं जानती। साब, ये मेरे शोहर है, अरे उसका बेटा साहिल। मतलब अब सुल्टान की दूसरी बीवी हैं? दूसरी नहीं सा, उनका पहला निखा मुझी से हुआ था, लेकिन उनको किसी और में अपने जिंदगी दिखाई देने लगी, औरत को तो मत का हर एक निष्टा कुबल करना होता है सा, लेकिन मुझे कोई घिला नहीं है, उनकी खुशी थी. सुल्टान की जो पहली, मेरा मतलब आपके अलावा जो भीवी है, दस्मा, वो तो जानती तक नहीं आपको? जानती तो मैं भी नहीं हूँ उसको, बस इतना पता है कि सुल्टान ने किसी और के इश्क में मुझे? साप! साइ, जल्दी से पानी ला! जी अब. साप, सुल्टान की अब्बू है. पिछले तीन साल से लकवे की वज़े से, जिन्दा लाश बनके रहे गए. बोल भी नहीं सकते. सुल्टान जो भी पैसे भीशता है, सब उन्हें की इलाज में कर्ज हो जाता है. नहीं, सेर. मैं भरोसा ही नहीं कर सकती, कि सुल्टान में कोई और शादी भी की होगी. देखें, नजमा जी आपको तो यह तक नहीं मालू, कि सुल्टान की अब्बाबी जिन्दा है. यह, जान दली खान नाम है इनका, सुल्टान की हर डोकुमेंट में इनकी डिटेल्स है. एकरसे से रेश्मा के साथ ही रह रहे है. सर, सुल्टान ने बताया तो था, कि इनके अब बू गाहों में रहते हैं. लेकिन मैं यकीन ही नहीं कर पारियों कि सुल्टान की एक और बीवीबी होगी. सर, आपको याद है, आपने मुझे एक फीक आइडी नंबर दिया था, जिससे लाश्ट कोल सुल्टान सर के बास गई थी. सर, मैंने अपने नेटवर्क से मालूम किया, वो नंबर को इस सतेंद्र नाम का अपरादी इस्तिपाल करता था. और सर, मुझे ये भी पता चला है कि सतेंद्र को सुल्टान सर की सुपारी दी गई थी. और वो सुपारी किसी औरत में दी थी. औरत? कौन? सर, ये तो मालूम नहीं चला. जैनक, लेकिन ये तो पता होगा ना, कि ये सतेंद्र कहा में लेगा? सर, पता करवा रहा हूँ. लेकिन सर, मेरे आदमी नहीं बता है कि वो फीक आईडी नंबर मेरट का था. सर, मुझे भी पता चला है कि सतेंद्र नाम वहां सिर्फ तीसी कट्टा गरीता है. सुल्तान का मिडर हतोड़े से हुआ था, यहां जैनक बेसी कट्टेज बात करता है. और उसके पास सतेंद्र कही फोटो तक नहीं है. मुझे असा लग रहा है सर, यह हमें गुमा रहा है. को सकता है वो ये सब कुछ, राड़ा के गाने पे कर रहा हूँ. हमें पता चला कि सुल्तान की दो भी हुआ है. और अब इंफोर्मेशन मिल रहे हैं कि किसी औरतने सुल्तान की सुपारी बीती सतेंद्र रखो. क्या दब? पता करो कि वाके में कोई सतेंद्र है जिसे किसी औरतने सुल्तान की सुपारी बीती? वो कैसा? अरे बाजी, क्या हुआ? क्या हुआ? अरे पानी नाना? क्या हो गया बाजी, कुछ तो बोलिये? आप ही जिम्मेदारे मेरे पती के मौत के और मैं ये कभी नहीं भूलूगी क्राइम सीन से सुल्तान का फोन भी गाया भे शायद उसके फोन में कुछ ऐसा हो जो अलगी औरस से तालू करता हो सुल्तान की बेक्ग्राउंड में जितनी भी ओड़ते थी सब की डिटेल लिए सर, सुल्तान सर का जो थाने वाला पीसी है वो पासवर्ट से इंटेक्ट है वो सकता है उसमें भी कुछ सेक्रेटिव डॉक्यमेंट्स रखिया हो उन्होंने ठीक है टेक्निकल टीम को अबलाओ, ओन करवाओ सर सर मैंने पूरा क्रिमिनल डेटाबेस चेक किया पर वहां से भी स्रतिंद्र नाम के किसी भी क्रिमिनल की कोई डीटेल नहीं मिली खबरी जनक का कहना है कि सुल्तान ने यूपी के ऐसे आदमी के मडर के बारे में उससे जिकर किया था जिसका मडर हाथवड़े से हुआ था उसकी एक अपडेट है सर इस तरह के किसीज की डीडेल्स निकालने के लिए मैंने यूपी पुलिस हेड़काटर में रिक्वेस्ट तो बेजी थी पर वहां से कोई अपडेट नहीं मिला हा लेकिन MP के इंदौर में साथ महीने पहले इस तरह का एक केस सामने आजा तेरे केसा पेटी का नम किट्टू और मा का नम आर्ती था मुडर के दौरान आर्ती का पती दिली में था इस double murder case में प्रदीब नाम के अजा आदमी को अरेस्स किया था लेकिन गुच दिन के बाद प्रदीब को कोड़ने बेल देदी थी यहाँसा आदमी जो हतोड़े से किये के दो-दो मडर में प्राइम सस्पेक्ट है और बेल बेबार सर मैंने कोई मडर नहीं किया था मेरे पर बेबुनियादी आरोप लगाए गये थे ट्रस्ट मी सर आर्टी के घर में जो पानी का ग्लास मिला था उस पर फिंगर पिंट्स में ले थे उस पर तुमारा सिलाइवा जो तुमारे डियाने से मैच होता है सर लेकिन मैं तो कभी उसके घर गया ही नहीं सर मेरा यकीन मानियों मुझे फसाने के लिए फ्रेम किया गया है कोई फ्रेम नहीं किया गया था आर्टी गेस्बेंट दिवाकर के साथ तुम्हारा बिजनेस को लेका इशू चल रहा था इस्ट्रॉंग मोटिव था तुम्हारे पास हाँ सर मैं मानता हूं कि दिवाकर के साथ मेरे कुछ इशू थे पर सर ट्रस्ट मुई सर मेरा इस मंदर से कोई लेना देना नहीं खाना लगा दिया है खाले जी अमी और यह मुझे देखे लैपटॉप क्यों बंगिया आप वो कुछ नहीं अमी क्या देख रही थी कुछ नहीं वो बस ऐसे ही अमी अमी अबे मुझे माम कर देजा आपे मुझे पता है मुझे बहुत बड़े गल्तियों कई अबे मुझे चायद श्रत मेरी मज़े से पीना भाजी और आपो अरती के पती से भी मिलते एक बार पता करो वाजकल कहा है तोगे सर और साथी सतेंद्र का भी बता करो और राना का भी और चनक पर भी नदर बनाए रखो तोगे सर सुल्तान सर्जो पीसी इस्तमाल करते थे उसका पासवर्ड रिट्रिव हो गया इस फोल्डर में राना के केस के अपडेट है और इस दूसरे फोल्डर में हीना के केस से रिलेटेड भी कुछ लिखा है ठीकि उसने आत्म लोग क्यो लिखा है आत्म लोग सर इस नाम की तो एक वैब सीरीज भी है वैब सीरीज यह सर अकरीबन दू साल पहले एक OTT प्लेटफॉर्म पे रिलीज हुए तुमने देखे दी वह वैब सीरीज नहीं सर जूटी से टाइम ही का मिलता है इस केस के लिए अब तुम ड्यूटी के टाइम पे वह वैब सीरीज रहे है ओके सर अब जाए प्रदीप से दोखा कहने के बाद मैं नहीं सीरीज अपना बिजनेस शुरू करना चाहता था ताकि आरती और कुट्टू को नहीं और अच्छी जिंदिगी दे सको इसी सिल्सले में दिल्ली चला गया था लेकिन दिल्ली जाने के अगली दिन से ही आरती का फोन बंद आने लगा तुमने वो टेंशिन में आता है सिर्वन मैं तुरण दिल्ली से इंदो लोटा है और आकर अर्षा आत्मलोग आय सर्ड मैने भी देखी है सरी ही वेड़ सीरिस और सर हां ए प्रदीब अकसर तानीप करता था इस वेड़ सीरीज के जैसी हमें कुछ पता चलता है हम आपको इंफो करें नहीं सर, कहीं है प्रदीप इस वेड़ सीरिस का कॉपी कट में जा नहीं लगना क्योंकर ये सब प्रदीप ने क्या होता तो अपने इंखिलाब करने से बूट क्या चूँ सर, रेश्मा के बारे में कुछ बाते पता चली कहा हो गई थे तुमारे, पता क्या हमने तुम सुल्तान की नहीं बलके सुल्तान के अब्बू की दूसरी बीवी हो सुल्तान की सगी अम्मी के मरने के बाद तुमने सुल्तान के अब्बू से निकाह किया सुल्तान के अब्बू की जादात का भी लादास था तुमें सुल्तान की कमाई का भी और अब सुल्तान के मनने के बार उसकी जेगाए पर अपने बिटे स्राहिल को नौक्ती दिलवाने के सपने देख रही हूँ नहीं नहीं साब सुल्तान का मेरे साथ भी रिष्टा था बस अब और छूट नहीं अब तुम दोनों सिर्फ ये बोलो खुद मारा था सुल्तान को या सुल्तान की सुपारी देती किसी को नहीं साब हमने किसी को नहीं मारा हमारे पास का है इतना पैसा जो किसी को सुपारी देंगे को गवाए इंसे कर दोड़ाओ सब आपने कीसी पॉलाइटा सर फाइनली यूपी पॉलिस हैटकॉर्टर से बता चरहा है कि साथ महीने पहले आलोक नम की अदमी का मदर के अरकर दिया गया था हतोड़ा मार के सब्सक्राइट इतना ही नहीं मेरी बाथ सुझि campus सर मेने कुछ नहीं कया ज़ा महार मारे… माहünde… सर मेरे बाहत सुझिया मैंने कुछ नहीं किया सर मोडिलिंग डिलाने के लीए इसके पोटो निकाला था kilow भाइन हो अपनी मर्जी से पोटो किची रही थी सर अटरूउ मर्जी से? विए अप्डेट पे फोड़ेश तू अप्लोड कर रहता था था ना? तर्वाइब वो गल्टी से हो गयता है, किसी और काम सर्मा कर सर्थ मैंने कुछ भी नहीं किया सर्थ हिना कही तरह परदाफाज ना करते हैं इसलिए पहले तूने हिना को माई भफुलिना से कभी मिला हीने, सर। ना मुदे अब के अबू से मिला। करमा टेफिन मैंने कुछ भी नहीं किया सर। मैंने कुछ नहीं किया सर। जब तक यह सचन अफले ना, हात भी लिखना चेहे है। व संदाए। तो हमेशा राना की अपडेट देने की बज़ाए कुछ और ही बताता रहता है आचा ठीक है क्या हो शे? सर वो जनक खबरी का फोन आया था ये ये फोटो भेजा है कहरा इसका नाम सतेंद्रे सर बिढवर में इसी बशषिर मामो को हक्यायी सप्लाई करता और इसी बशषिर मामो ने एंसे सुल्तान सर की सुपारी दिघ पहले तो बोल रहा था किसी होरत ने सुपारी दी थी ती, अब ये बशषिर कह हां जया घous she here सर जानता है बशषिर को भी नी प्रदीर को वीसी ने फ्रेम क्या? अलाच्छा लेगो, करीम! रिखो, आँ, सार. थांक्यो. सर, मुझे सिर्फ प्रदीब को खतम करने दो. उसके बाद भले मुझे सुली पे चाड़ाते नाप. मारा प्रदीब ने तरहा बिजनेस अड़ अप लिया था. एकाउटरंण साक्षी ने गवन के तरीके बताए. उनसे बतला लेना चाहता था. पर तुने अपनी बेटी, अपनी बीवी आर्थी और आर्थी के मामा को क्यो मारा? मामा कंस्ता कंस्त! आर्थी को कही साल तक मॉलेक्स्त किया उसने? कित्टू भी इस कमीनी आलोक की बेटी थी. लेकिन मैं काहर था सड. आर्थी की बद्मामी नहों इसलिए मैंने उसे हमेशा पूलिस के पास जानी से रोका. लेकिन मैं उसे प्यार भी करता था. इसलिए शादी की उससे प्यार दिया. और कित्टू को एक सगी बेटी से भी जादा प्यार दिया. तो फिर मारा क्यों? उसका मीने प्रदीप की वज़े से. उसे मेरा बिजनेस अलाप लिया था सान. और जब मैंने उस पे केस करने की कोशिश की, तो उसने मुझे आपिस में बला कर कहा. दिवागर यह जो तू केस करने की सोच रहा है न, उससे कुछ नहीं होगा. तुझे अपने बीवी बच्चों से प्यार नहीं है क्या? उन दोनों को बजार में बेच दूँगा. और तुझे ही उनको गायब करने के आरोप में अंदर करवा दूगा. समझा? अगर वह सच में इसा करता तो सर, मैं तो कही का नहीं रहता सर. फिर मन में आया कि मैं सुसाइट कर दूँ. फिर सुचा कि उस कमीने प्रदीव कु मार दूँ. लेकिन अगर मैं इसको मारता और मैं अंदर हो जाता तो, मेरे बगयर आर्टी एकिट्ट्यू को, उन्हों कैसे जीते सर, उन्हों तो तो तिल तिल मरते हैं, इसले मरे, उन्हें एक जटके में मौत दे दी सर. विवाकर तूम, तूम तो चार दिन बाद आने वारे थी, आज रात कोई आगे? और तुम्हारा बैक का है? और यह ग्लाव्स क्यों पहने हो है? पापा? किट्टू, और रदीप को फसाने का प्लान मरा है, फिर वापस दिल्ली चला गया, और यहाँ रदीप अंदर हो गया, प्रिसूचब, आरती के बदलाप पूरा कर लो, और मैने उसकी मामा अलोक को मार दीगा, और कुछ दिरो बात प्रदीफ जमानत में बहर आगे, मैनने उसे मारने की बहुत कोशिछ कीशी सथ, लेकिन वह हर बार बस्ता रहा, लेकिन एक दिन मुझे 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 मुखा मिला उस तो प्रदीन को मार हो को मैं, तो चोड़ू करें, जिन्दी की प्रपाद करती बढ़ेगी। कहते हैं कभी-कभी हालात इंसान के काबू में नहीं होते, लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं, कि इंसान हालात से नाराज होकर अपने ही गुस्ते के हाथ की कटपुतली बन जाये, दिवाकर ने अपने पार्टनर से बदला लेने के लिए अपने ही परिवार की बली चड़ा दी, कोई कितना भी चिल्ला चिल्ला कर कहे कि मैं मजबूर था, लेकिन क्या सच में मजबूरी इतनी बड़ी हो सकती है कि कोई अपनों का खून बहा दे? हाँ, सुल्तान के केस से जुड़ी कुछ ऐसी सच्चाईयां पुलीस के सामने जरूर आई थी, जिस पर यकीन कर पाना उनके लिए मुम्किन नहीं था. सर, चनग ने सातिंदर के एक टिप दिये. ठाला. साथ, साथ, मैंने किसी का मड़र नहीं किया साथ, मैं तो सिवतियार खरीदने और बेशनेया काम करता हूं, साथ. पक्की इन्फोमेशन है हमारे पास, पिजन और के बशीर मामु का उतियार बेशता है तू, उसी ने तुझे सुल्तान के उसुपारी दीती. मानता हूं साथ, बशीर मामु को जानने वाले गोराथ मुझसे मिली थी, मगर मैंने उसा मना कर देता साथ, कि मैं बढ़र नहीं करता हूं, कौन और आथ मिली थी तूसे? ई crit. आे, क्रूसे ले, लेच लेका हैसादा बढ़र लेंचाता क्हुंई Ohh इंडोन. इनोने क्या किया ज़र्टॉ अमी. सदिर्टॉ वाराशी सदियादर नहीं तो कौन. किससे मरवाय सुल्थान को? और शे महीने पेले हीना को? अमी. मैंने तब हीना को किसी तरह से चुप रखने की कोशिश की. कि वो सुल्थान को कुछ ना बता है विए मैं डर था कि वो सुल्थान को कभी भी सज बता सकती है मैं उससे रास्ते से खड़ाना था लेकिन ये समझ में नहीं आ रहा थे कि कैसे कि क्या हमेशा वालेंस देखती रहती है तू क्या अबू अब मैं अपने पसंद की वेब सेरीज भी नहीं देख सकती अबू क्योंकि इससे क्रिमिनल साइकलोजी को बढ़ावा मिलता है और यह सीन चला थे नहीं मुर्डर वाला ठीक कुछ दिन पहले वैसे कानपरो मुर्डर हुए तब ही मेरे दिमाग में आइडिया आया और मैंने इकबाल को इसे अमल करने के लिए कह दिया जब हीना का मुर्डर हुआ तो सुल्तान को लगा कि शायद विक्रान भी उसी वेब सीरीज का मुरीद होगा लेकिन जब विक्रान बेल पे बाहर निकला तो सुल्तान घर बैट कर ऐसे केसिस पे स्टड़ी करने लगा जिसमें हतोड़े से मर्डर किये गए हूँ सुल्तान जल्द से जल्द हिना के कातिल को पकड़ना चाहता था इसलिए उसे मारना हमारे लिए जरूरी हो गया था लेकिन सुल्तान इतना तेज और चौकना था कि उससे अगर जरासी भी चूक होती तो हम रुपज जाते इसलिए हमने उसकी सुपारी देने का सोचा बशीर मामू मेरे दूर के रिष्टे के जानने वाले थे लेकिन सत्यंदर सुपारी लेने के लिए तयार ही नहीं था तो हमें ही करना था सब कुछ पिर बशीर मामू ने हमारे लिए एक फेक सिम का इंतिजाम किया जो कभी सत्यंदर इस्तमाल करता था अलो सर राना की एक टिप है वो चोहान रोट पार आने वाला है सर जनक भाई ने कहा था आपको अपडेट करने के लिए जनक काया है ठीक है मैं आता हूँ आप जिस नंबर को टायर कर रहे हैं वो इस समें स्विच्ट आफ है जनक यह किससे कॉल करवारें तूने मुझे यह मैसेज मिलते मुझे कॉल कर वेब सीरीज और मर्डर केसे से रिलेटेड चैट हिस्ट्रीज थी जो कि वो अलग-अलग लोगों से मालूम कर रहा था इसलिए मैंनो उसका फोन गयब कर दिया इस केस की बहुत सी पढ़ते थी जिसने यह दिखा दिया कि इनसान किस हद तक गिर सकता है और किस हद तक की प्लैनिंग कर सकता है इस केस को सुलजह पाना पुलीस के लिए बिलकुल नामुम्किन था लेकिन फिर भी पुलीस ने असली अपराधियों तक पहुचने में सफलता हासिल की पती-पत्नी का रिष्टा दुनिया का सबसे खुबसूरत रिष्टा होता है लेकिन अगर रिष्टे में दरार आने लगे उस रिष्टे में कोई कमी दिखने लगे उसकी खुबसूरती खतम होने लगे ये लगे कि अब इस रिष्टे को जीते जी बरदाश नहीं किया जा सकता तो पूरी इज़त के साथ अलग हो जाने में ही भलाई है ऐसी कोई हैवानी साजिश रच कर अपने उस साथी को बेरहमी से मार डाला ये ना सिर्फ कानूनी रूप से गलत है बलकि शायद ये इनसान का सबसे बड़ा गुना है अब मैं सोनाली कुलकरणी आपसे इजाज़त चाहूंगे फिर मिलेंगे क्राइम पेट्रोल सतर्क में एक नए केस के साथ तब तक अपना और अपने परिवार का खयाल रखिये आप जानते हैं हम सब एक मुश्किल दोर से गुजर रहे हैं कृपिया मास्क पहने, सैनिटाइजर का इस्तमाल करें और उची दूरी बनाए रखें देखते रहिए क्राइम पेट्रोल सतर्क जाई हिन झाल झाल झाल